हाई फ्रेंग्स आज हम लोग स्टेंड टेंथ का एलजेब्रा का प्रेक्टिस सेट 1.2 का कुश्चन नंबर 2 सॉल करेंगे कुश्चन नंबर 2 मैंने यहां पर लिखा हुआ है सॉल्ड फॉर्ड है साइमल्टेनियस इक्वेशन यूजिग ग्राफिकल मेथड ग्राफिकल मेथड के इसाब से यह एक्वेशन को सॉल्ड करके हमको एक्स और वाई का वेरी फाइट आट करना है एक्वेशन एक्वेशन मैं ंग स्थी जरो एग सिंगे यइवा कियेक य कैस्टाइब धिक्स उयालि की Rs. x का 2 लिया है 2 एजूम किया है x plus y is equal to 6 यह हमारा equation है वहाँ पर x का value 2 substitute कर दिया y is equal to 2 plus y is equal to 6 y is equal to यह plus 2 है shift होके right hand side में जा रहा है minus 2 हो जा रहा है और y का value हमको 4 मिट रहे यहाँ पर हम लोग x या y का value हम अपने हिसाब से ले सकते हैं उसकी सबसे solve करना है छोटा value लेंगे तो better रहेगा minus 1 भी ले सकते हैं जरूरी नहीं कि आप x में ही आप value substitute करो y में भी substitute कर सकते हैं अब यह value लेते हैं let y is equal to 3 y का value 3D है 6-3 x is equal to 3 x का वाइगे भी हमको 3 एड़ा अभी हमको 2nd equation x-y is equal to 4 यहाँ पर हमको x और y के वैयूस फाट आट करने है x is equal to 2 2 यहाँ 2 minus y y is equal to 4, minus 2, minus y is equal to 2, therefore y is equal to minus 2, like formula, vahapar x k value to y k value minus 2. Second way, let y is equal to minus 3, y y is equal to minus 3, x minus y is equal to 4, x minus minus 3, x minus into minus, y is equal to 4, x is equal to 4, plus 3, minus minus, therefore x is equal to 1, x is equal to 1, then y is equal to minus 3, let x is equal to x is equal to 2, so 3, x कर दो दो दो, 3, 3, x minus y is equal to 4, x कर दो दो, 3 कुट किया, minus y is equal to 4, 1, y कर दो, minus 1, minus 1, यहाँ पर हमने 3, x और y के values, 5 dot किये, अभी ये values को, x plus y is equal to 6 के, x और y के जो हमने value पहले निकाला था वो, और x minus y is equal to 4 के जो values निकाले हैं यह, यह दो दो मिला के हम लोग graph में 3 percent करेंगे, यहाँ पर हमने x plus y is equal to 6 के values लिखे, और x minus y is equal to 4 के values यहाँ पर लिखे हुए, अभी इन values को, यहाँ पर हम लोग show करें ग्राफ पर, x is equal to 0, y is equal to 6, first of all हम लोग बता रहे हैं, x का value 0 और y का value 6, यहाँ पर आएगा, यहाँ पर आएगा, यहाँ पर लोग इसा शो करेंगे, यहाँ का लिखेंगे, 0, 6, second, x का value 2, y का value 4, x का value 2, positive 2 है, तो यहाँ से आएगे, यहाँ पर आएगा, और y का value 4, just, यहाँ पर dot कर दिया, third है, x का value 3, y का value 3, यहाँ पर भी 3, यह 3 और यहाँ पर भी 3, अनको मीले, इनको connect कर दिजिये, झाल सेकेंड में X का वेल्यू 2 Y का वेल्यू माइनस 2 X 2 Y माइनस 2 इसके नीचे यहां पर 2, minus 2 X का वेल्यू 1 Y का वेल्यू minus 3 X 1 Y minus 3 7 यहां पर X 1 Y minus 3 Last X का वेल्यू 3 or Y का वेल्यू minus 1 X का वेल्यू 3 Y का वेल्यू minus 1 So यहां पर आजाएगा थोड़ा सा इस पोजिशन यहां पर आया इसको हम लोग शो करेंगे यहां पर X का वेल्यू 3 Y का minus 1 यहां पर इस पीन पॉइंट्स हमको मिले तीनों को करेंट कर दे लेगा का वे वेल्यू यहां यहां पर दे लेगा यहां पर दोनों equation का जो line हमने graph में show किया है intersection हो रहा है x का value 5 और y का value 1 इस position में intersect हो रहा है intersection point intersection point on x on x is five and on y is one यहां पर intersect कर रहा है अभी हमने solve किया question number two का first question remaining questions coming videos में cover up करते है तब तक की लिए take care and bye अभी है यहाँ पर वादे JOHN